नोबिता रहेगा तीन दिन तक भूखा इतनी अच्छे डिश बनाने के लिए तुम्हारा शुक्रिया खाने के लिए ठैंक यू माम खाने के लिए शुक्रिया अरे आपने मचली और हरी मेच क्यों नहीं खाई अरे लेकिन आप चलो और मारो नोबिता जब मैं छोटा था तो एक बात मुझे अक्सर बताई जाती थी हमारे देश में बहुत बुरा वक्ट चल रहा था खाने के लिए कुछ भी नहीं बचा था तो बच्चे सिर्फ खास खाकर कमजोर हो गए थे हाँ अभी अभी मारो और उस वक्त किसी को नहीं पता था कि क्या करना चाहिए चलो चलो जल्दी और डोरी मॉन सामने वाला हार मानने वाला है लेकिन हमारे पास काफी खाना है चलो ये अब आखरी राउंड है नोबिता को पता नहीं कि भूग कितनी बुरी होती है अभी उससे कुछ भी कहने का कोई फायदा नहीं बहुत बढ़िया रुक चाहिए डाड देखो नोबिता डाड सही कह रहे है हम सब के जीने के लिए खाना खाना बहुत सरूरी होता है नोबिता तुम्हें इस बात का ध्यान रख चलो चलो इसे समझाने को कोई फायदा नहीं अच्छे यह होगा अगर इसे भूक लगने पर ही बता लगे हाँ यह क्यांडी अथलीट्स वसंगम करने के लिए खाते हैं यह लो अगर आप एक गोली खा लेते हैं तो आपको एक टाइम का खाना नहीं मिलेगा लो ट्राइ करें नहीं बता अरे मैं बात में ले लोगा बहुत अच्छे हैं हम जीन करें अब मैं क्या करूँ ठीक है इसे यही रख देता हूँ क्या मज़ेदार मैच थी यह क्या है स्वादिश्ट है अरे यह तो बेकाल चाहेगा चाहर रिष्ट वाजर समय मोटी हो रही हूँ मैंने कुछ जादा ही सो लिया यह खुदर पढ़ होगी मैं स्कूल के लिए लेट हो जाओगा अरे लोबिता कम से कम ब्रेड तो खालो मेरे पास समय नहीं है माम अरे हाँ उसने एक गुली खाई थी तो उसे नाश्टा नहीं मिल पाया मैं समझ क्या लेकिन अब उसे स्कूल का लंच बहुत ही अच्छा लगेगा अब इससे जाकर खाने की कीमत समझ आएगी मैं वापस आ गया और कैसे लगा आज स्कूल का लंच कैसा था मैंने कुछ नहीं खाया है क्या तुमने नहीं खाया नोबिता वो डोरीमान मैं लंच से पहले फ्रेश हो रहे गया था और फिर ये खुल क्यों नहीं रहा है कोई है मैं एक गटी के लिए बंद हो गया था ये तो बहुत भुरा हुआ नोबिता मॉम मॉम अगर कुछ खाने के लिए है तो प्लीज दे दो मॉम तो कहीं गई हुए है उन्होंने कहा कि वो शाम को वापस आए थी स्था कहा है वो खाना भनाना भूल गई क्योंकि वह जल्दी में दूब मैं क्या करूँ नहीं है यहां भी नहीं यहां एक अप में नूडल्स देना माफ करना वो तो मैं खा गया सौडी नोबिता खाने के लिए कुछ भी नहीं है अब छोड़ो भी नोबिता मुझे लगता है सौरूपे जरूर निकलेंगे इतने पैसे में तो मैं ब्रेट जरूर खरीदूँगा यह तो बन है अब मैं क्या करूँ आइडिया यह तो बहुत महंगा है अरे हां यहां पर तो सब कुछ मेलेगा मेरे पैसे गेर गए मुझे भूख लग रहेगा हेई नोबिता मेरे साथ खेलना चाहोगे इससे मैं अपना ध्यान बटा सकता हूँ अरे वाँ मैं जीन गया अब तो रात हो गई है दिनर टैप हो गया होगा मैं वापस जा रहा हूँ गर जल्दी जाने के लिए मुझे हार ना होगा मैं जीन गया यह एक बार फिर से अरे रहली मैं जीन गया एक बार फिर से मैं दोवारा जीन गया एक बार फिर से अखेकार मुझे छटकारा मिल गया बहुत भूख लगी है खाने की ख़जवाँ नूबिता मैं तुम्हें कहा खाने ही ढूंड़ा कहा थे अरे मैं कोई खाना नहीं हो नूबिता क्या करें हूँ बस हम घर पहुचे गए नूबिता अराम से कोई बात ने मैं आ गया तुम इतनी देर क्या कर रहे थे नूबिता मॉम प्लीज खाना दो मैंने अब सब साफ कर दिया है तुम खाना छोड़ देते हो इसलिए तुम्हें खाने की कोई जरूरत नहीं है अब क्या करूँ मुझे भूख लगी है लगता है तुमने तीन गोलियों से जादा गोलिया खाली थी नूबिता लग बग मेना दस खाय थी क्या है इसका मतलब तुम कम से कम तीन दिन तक कुछ नी खापाऊगी यह तुम क्या कह रहे हो दोने मार प्लीज कुछ करना मुझे बहुत भूख लगी है पुझे भूख लगी है इसना असान नहीं होता है नूबिता क्या करूँ मैं अब बस यही एक रासा है जिनर तयार है खाना यह तो सादिश लगा है अगर किसी को पता चल गया तो परिशानी हो जाएगी बहार चलो चलो आजाओ आजाओ अब तुम यहां खा सकते हो नूबिता मैं खाए रहा हूँ अब अब समझ आए भूख रहना कितना पुरा होता है अब सब खाना हमेशा समय पर खाऊँगा ने माम मैंने चुपके से नहीं खाया है तो फिर ये खाना किसने खाया जूट बोलने वाले को खाना नहीं मिलेगा मुझे डाट पिन ले वाली है अब उस नूबिता के बारे में मत सोचो चलती से खालो माम मुझे भूख लगी है इसका कुछ नहीं हो सकता